दोस्तों यह फोन है रेड्मी 9 पावर इसमें फिक्स प्रॉब्लम एक ऐसा कंपणी से फॉल्ट आया है कि यह फोन जो है चालू-चालू बंद हो जाता है यह फोन टेड़ हो जाता है तो इसका फिक्स एक सेलूशन है वह आपको मैं बताना चाहता हूं टेरिक लाई यह चाहत करूद आपको इस तरीके से यह पत्रा निकालना है और आपको बीच में लिखेगी ब्लेक कलर कि पियए मैं सिर्फ यह पावर मैनिजमेंड आइसी जो होती है यह पावर को मैनेज करते है अकर पावर कहीं भी इसको कम जादा सप्लाइग होता है तो यह फोन चालू होने में दिख्कत देता है तो आपको क्या करने हैं इससे तरह से फ्लक्स लगातार इसको horribly चुमेर कम से कम 30 या 35 पर उसके बाद आपको फॉन किए बार में इसके बाल despite अगर फॉन अजाता है तो फीक ہے और अगर फोन नहीं वाल कि तो आपको यह PM IC रिप्लेस करना पड़ेगी चेंश करना पड़ेग्ञ जलिए अज्छ इनल को हमारे चैनल पर आपको फिक्स प्रॉब्लम बहुत सारे मिल जा है लाइव बहुत सारी वीडियो से अब अगर चाहो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और वीडियो को एंड तक देखिए इसको लगाने के बाद में मैं आउन करके देखता हूं य जो है आउन होगे यह कस्टमर हमारे पास ने फोन लाया था किसर ये फोन जो है ये चादू-शादू और तो ये फोन जो है डेरिक लाइव करने की जोशिश टेराइब अब तो ये अपसर पी-म-I-C जो है उसके नीचे के जो ट्रेक से रहते है वो ट्रेक से जो है इसी भी और जो आइसी के बॉल्स रहते है वो दोनों में कनेक्शन जो है वो कम जादा पावर होने की वज़े से ये डिस्चाज हो जाते है तो इसको जो है क्या करना पड़ेगा आपको इस देखना पड़ेगा और नहीं तो पी-म-I-C उसको डेरिक्ली चेंज करना है तो ये देख बड़ेगा एमिख्ञा में इसे अशिक आदाउ है ये फड़ेगे अब जो है ये बिछे ऑग गया है ये तो फौन तो ये थेखिए फट्न कंप्लीटी स्टार्ट कि स्टार्ट हो जेए जिसमें देखनेंगे और इसका में उसको अच्यमलेरा चेक करके आ प्रीड को आट ह इसका वर्जन चेट करके मैं आपको बजा देता हूँ इसका वर्जन वगेरे देखिया यह जो फोन यह डिरेक्टली बंद कंडिशन में है था और सिल्फ हीट मारने से फोन चाहिए